गुद मॉर्निंग क्लास सेकेंड अपनी हिंदी लिट्रेचर के नोटबुक निकालिए तो क्लास हमने एक पार्ट शुरू किया था पार्ट गरिमा की सोच उसके कठें शब्द हम लोग कर चुके हैं आज हम उसके क्या करने वाले हैं शब्द अर्ट अपने स्केच पैंज निकालिए और अपनी पैंसिलर और एरेजर निकालिए सबसे पहले हमें टॉप पे लिखना है कक्षा कार कक्षा कार और आज की दिनांग डालने हैं आज की इतनी दिनांग है दस जुलाई दो हजार इक्किस अब हमें क्या लिखना है पार्ट का नाम लिखिये सबी पार्ट गरिमा की सोच और एक लाइन छोड़ के लिखेंगे सभी आज हम इस पार्ट के शब्द अर्थ करेंगे पहला शब्द लिखेंगे पहला शब्द है समीप समीप कर्थ क्या होता है पास समीप कर्थ होता है लिखिये पास दूसरा शब्द लिखिये दूसरा शब्द है चैन चैन कर्थ क्या होता है क्लास आराम एक लाइन छोड़के तीसरा शब्द लिखेंगे तीसरा शब्द है याचना याचना कर्थ होता है प्रार्थना एक लाइन छोड़के चौथा शब्द लिखेंगे चौथा शब्द है असर असर का अर्थ क्या होता है प्रभाव एक लाइन छोड़के पाच्वा शब्द लिखेंगे पाच्वा शब्द है क्रोध क्रोध कर्थ क्या होता है ग्लास गुस्सा छटा शब्द नश्ट नश्ट का अर्थ होता है खत्म साथवा शब्द लिखेंगे तबाही तबाही का अर्थ होता है बर्बादी आठवा शब्द सुईकार सुईकार का अर्थ होता है अपनाना नवा शब्द धन्राशी धन्राशी का अर्थ क्या होता है पैसे दस्वा शब्द भविश्य भविश्य का अर्थ क्या होता है क्लास आने वाला समय आने वाले समय को हम क्या बोलते हैं भविश्य काल बोलते हैंना भविश्य काल उसको क्या बोलते हैं आने वाला समय तो सबसे पहला हमने लिखा समीप समीप का अर्थ क्या होता है पास अगला चैन चैन का अर्थ होता है आराम अगला याचना याचना का अर्थ होता है प्रार्थना अगला असर असर का अर्थ होता है प्रभाव अगला क्रोध क्रोध का अर्थ होता है गुसा अगला नश्ट नश्ट का अर्थ होता है खत्म अगला है तबाही तबाही मतलब बरबादी अगला है सुईकार सुईकार का अर्थ होता है अपनाना अगला है धनराशी धनराशी का अर्थ होता है पैसे और आखरी शब्द है हमारा भविश्य भविश्य का अर्थ क्या होता है आने वाला समय ओकी क्लास, so that's all for today आपको ये शब्दर बिल्कुल इसी तरह अपनी हिंदी लिटरेचर की नोटबुक में करने हैं और अपने काम को दो बज़े से पहले वाट्सअप के माध्यम से मुझे भेजना है ताकि आपकी प्रेजेंट लग जाए बाई बाई आवरिवन, टेक केर